परों में आगे बढ़ते हैं करनाल के घरोंडा में सीम फ्लाइंग, ड्रग कंट्रोल और स्वासे विभाग की टीम ने मधुपन सित अवैद क्लीनिक पर सयब पुरूप से चापे मारी की जोला चाप डॉक्टर के द्वारा इस अवैद क्लीनिक को चलाय जा रहा था चापे के दुरान मुखे से बड़ी मात्रा में एलोपैथिक दवाईयां सीरिंच और इंजेक्शर मिले हैं अब आपको बताएं कि ड्रग कंट्रोल विभाग के दिकारें उने क्लीनिक से मिली दवाईयों को सील कर दिया है यहां से बरामत दवाईयों के सेंपल जांच के लिए भीज दिये गए हैं इसका साथ ही संचालक के खिलाफ विभिंधा राओं में मामला दर्ज कर दिया गया है जांच शुरू कर दी गई है तो यहां पर जोगिंदर नाम का व्यक्ति सनो परलाद रेजिडेंट आफ असोख विहार कलोनी वह यहां पर बैठा हुआ था और डोक्टरी प्रैक्टिस कर रहा था टीम ने आके अपना परीचे दिया और उनसे पूछा कि वह मतलब क्या कारिये कर रहे हैं तो उन्होंने अपने आपको यहां का डोक्टर और यह सारी दवाईयां उनने अपनी बताई इसके लावा जब जांच की गई तो नीचे यहां को उसने बैड भी लगा रखे जिस प आक्ट्रीब ट्रैक्टिस करने के बारे में लाइसेंस की बात की गई तो इस तरीके कोई लाइसेंस जो है